हेलो स्टुडेंट आज नियू टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं जो हाइयर मैथमेटिक्स यह बीएसी और इंजिनियरिंग मैथमेटिक्स में हेल्पफुल है और इसको पुरियर सीरीज से पहले इसके पहले भी मैं एक लेक्चर का वीडियो दे चुका हूं उसमें फुरियर सीरीज के फर्मुला और उसके डिचलेट कंडिशन पर डिसकस किया गया आज मैं एक नियू टॉपिक इभेन और फंक्शन पर डिसकस करूंगा और एक्जाम्पूल एंड सॉलूशन उसका भी मैं डिसकस करने वाला हूं तो सबसे पहले देखिए कि यह जो फुरियर सीरीज का जो फॉर्मुला होता है जैसे जैसे f of x is a not by 2 और प्लस समेशन एक्वास तो 1 to infinite a n cos nx और प्लस b n sin nx यह समेशन के फॉर्म में अब इसमें जो coefficient है Fourier coefficient a not equals to 1 upon pi minus pi to pi f of x dx यह जो interval minus pi to x and x is less than plus pi और a n का जो फॉर्मुला होता है वो minus pi to pi f of x cos nx dx होता है और b n का जो होता है 1 by pi minus pi to pi और f of x sin nx और dx होता है यह तो फॉर्मुला है अब इसी में आईसे एक्जाम्पूल जो even और old के term में होता हो तो आप यह previous class में भी study कर चुके हैं 12 class में कि if f of x is even then तो इसमें जो है f of x minus x x के जगब पर minus x पूट किया जाए जदी f of x हो जाए तो यह जो f x होता है even हो जाती है इन दाट केस इसमें कैसे even होता है और किस तरह से यह odd हो जाता है तो इस केस में a not an और bn पर depend करता है तो an के लिए जब an का formula को हम explain करूंगा तो इस तरह से वही range होगा 1 by pi minus pi to pi f of x cos nx dx हो जाएगा अब इसको जदी limit को break किया जाए in that case 1 by pi or integration minus pi to 0 f of x cos nx dx plus 0 to pi f of x cos nx और dx हो जाएगा अब इस first integration इसको let किया जाए और इसको second अब first integration से ग्रल को जदी solve किया जाए तो इसमें जो है substitution method के according x equals to minus t put करता हो तो इसमें dx equals to minus dt और limit को जदी change किया जाए तो x equals to 0 तो then t equals to 0 and x equals to minus t minus pi तो minus pi equals t is pi हो जाता है तो i1 का जदी value find करते हैं तो in that case यहाँ पर pi 0 f of x यानि f t हो जाएगा चुकि यह जो function है event function में और cos nx हो जाएगा x के minus t हो जाएगा और minus dt होता है अब इसको देखिए चुकि cos में cos minus theta equals to cos theta होता है और cos minus sin theta यानि कि minus sin में जदी यह हो तो यह minus sin theta के equal हो जाता है तो इस case को apply करने के after i1 का जो value होगा इसमें change of limit जदी करते हैं तो यहाँ minus और इसके after 0 to pi f of t f of t minus t तो minus t जो है f of t के equal हो जाता है चुकि यहाँ भी minus t है तो यह f of t के equal हो जाएंगे तो अब थोड़ा सा नीचे में f यह जो limit change करते हैं 0 to pi f of t और cos में positive हो जाएगा nt और यह minus dt अब इस sense में तो यह positive हो जाएगा minus minus मिल करके positive और यह dt cos nt dt अब definite integration के rule के according that is 0 to pi और f of x cos nx dx के equal हो जाएगा अब i equals to i1 plus i2 के sense में तो जब दोनों का value same हो जाती है तो उस sense में 2 से multiply हो करके यह जो है 0 to pi और f of x into cos nx तो इस तरह से यह जो इभेन में यह जो i n होता है an होता है उसकी जो value हो गई तो इस तरह से यह इसका value find करने के after यह हमें obtain हो जाता है अब bn के लिए तो bn में 1 by pi और minus pi to pi f of x sin nx dx हो जाएगा similarly जदी इसे 1 by pi break किया जाए limit को तो minus pi to 0 f of x sin nx और dx प्लेस 0 to pi f of x sin nx nx हो गाए और dx हो जाएगा जब इसको भी solve किया जाए तो इस sense में यह जो minus जदी इसी तरह से substitution किया जाए तो यहाँ पर 0 to pi of x और sin nx हो जाएगा sin nx minus और यह dx वाला value minus dt minus dt minus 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 plus हो जाता है और dx और प्लेस 0 to pi f of x sin nx dx तो इस तरह से यह दोनों cancel हो जाते हैं और cancel होकर के bn का value जो 0 हमें obtain हो जाता है तो देर्फोर देर्फोर इवन अफ एक्स इज इवन देन a n is even a and a n a not plus a not and a n is even but but b n is odd bn is odd function हो जाती है तो इस तरह से bn का value जदी 0 of 10 हो जाता हो तो bn हो जाता है अब now f of x is odd function odd function for all the value of x function for all for all value of value of x then f x minus x is minus f of x अब इसमें a n का value find करने के लिए a n equals to 1 by pi minus pi to pi f of x cos nx और dx के form में similarly breaking the limits are minus pi to 0 f of x और cos nx dx प्लस 0 to pi f of x cos nx dx हो जाएगा अब इस breaking में first part को जदी solve किया जाए तो by substitution method से f x is minus और cos nx is positive हो जाएगा उस sense में यह जो value होगा minus 0 to pi f of x के बदले में minus और cos nx और dx और dx के बदले में यह जो minus minus plus हो जाता है और dx हो जाता है यह minus और 0 to pi f of x cos nx dx इस sense में an का value 0 हो जाती है तो अब bn के value के लिए now value of bn 1 by pi minus pi to pi f of x sin nx dx जब breaking किया जाए तो इस तरह से minus pi to 0 f of x sin nx और dx प्लेस 0 to pi f of x sin nx और dx हो जाएगा अब इस sense में यह जो है इसको इसको first और इसको second by substitution methods i1 का जदी value find करेंगे तो minus pi to 0 f of x sin nx dx इसमें let x equals to minus t और जब इसमें limit put करेंगे और इसका differentiate करेंगे तो minus dt हो जाता है और limit nx है nx है तो minus minus n into t और minus dt फर्स्ट पार्ट को जदी solve करने के after अब देखिए इसमें जब इसको solve किया जाता है तो i1 का value जब इसका limit change की जाती है by definite integral rules 0 to pi और f minus t is minus f t and sin minus sin t और यह जो है nt not t and minus dt यह सभी को जदी sum up किया जाये तो that is pi f t sin nt and dt हो जाएगा by definite integral rules it is f of x and sin nx nx और dx अब इस दोनों को यानि की bn की जो value है i1 plus i2 के form में that is the 2 by pi और 0 to pi f of x sin nx nx dx hence therefore f x is odd function odd function then a n is even a n is even and b n is not not an is odd an is odd and b n is even तो इस तरह से यह formula बन जाती है और इस फर्मूला के basis पर मैं example पर discuss करने वाला हूं अब देखिए example है यह तो इस तरह से आप क्या देखें कि और और इवें फंक्शन में कि यह जो इवें फंक्शन होता है उसमें तो तूस पर इवें फंक्शन that f of x यानि f of x is a0 by 2 plus summation n equals to 1 to infinite a n cos n x के basis पर या solve होता है and f x for odd function के लिए function इसमें bn का value 0 हो जाएगा even के लिए odd function के लिए an a0 is 0 and bn का value bn is summation n equals to bn f of x f of x is bn sin n x तो इस तरह से ये formula हो जाती है अब इसके example देखा जाएगा तो सबसे पहले मैं एक example लिया जो की odd function पर basic है तो इसका solution the find the Fourier series for f of x is x in the interval minus pi to pi है तो function given f of x is x है that is इसमें जदी f of minus x put किया जाए तो इसकी जो value हो जाएगी minus x हो जाएगी therefore की f of x is odd function odd function अब odd function का जो formula होता है चुकि यह जो summation n equals to one to infinite और bn sin nx dx अब इस formula से ही हम find कर सकते हैं तो तो अब bn equals to चुकि range जो है one by minus pi to pi है और f of x sin nx और dx है तो इस sense में इसको जदी integration के rule के according 0 to pi f of x is x sin nx और dx हो जाएगा अब integration के rule के according इसको जदी solve किया जाए तो integration by part के according पहले आलेट से first term second term को हम define करेंगे तो x sin x का integration minus cos nx by n फिर minus यह cos x का differentiation one और minus cos nx का integration by integration minus sin nx by n square और limit 0 to pi तो then minus x cos nx by n minus minus plus sin nx by n square और 0 to pi जब limit put किया जाए तो 2 और minus pi cos n pi by n and sin n pi by n square और lower limit put करने के after 0 minus 0 minus 0 cos 0 by n plus sin 0 by n square तो अब जदी इसकी value को put किया जाए तो 2 by pi और minus pi cos n pi का value minus 1 raise to power n by n और sin n pi का value 0 होता है और यह भी term 0 और यह भी term 0 तो in that case कि यह जो value होगा minus 2 pi 1 raise to power n minus 1 upon n by pi pi को cancel करके minus 2 1 raise to power 1 by n तो यह जो b n का value होगा अब इसकी जो सिरीज होगी f of x is summation n equals to 1 to infinite b n का value minus 2 minus 1 raise to power n upon sin n x अब n के different value को put करने के after आप इसे find कर सकते हैं fx का value x है और यह summation n equals to 1 to infinite यह minus 2 को बाहर किया जा सकता है minus 1 raise to power n by n sin n x अब इसमें put किया जा सकता है और हमें series find obtain कर सकते हैं तो इस तरह से एक odd function के जो इक्जाम्पूल है वह solve हुआ अब आएए event function के जो event function के जो अब second question है जो कि event function पर based है तो किस तरह से solve होता है और इसको देखिए f of x is x square तो minus x put करने पर ये भी इसमें minus नहीं होगा और तो minus नहीं होता है प्लस हो जाता है तो ये event function हो गया और event function में a nut और an को find करना bn equals to 0 होता है तो f of x जो formula होता है यानि we have we have f of x is a nut by 2 plus summation n equals to 1 to infinite an cos nx then then यहां bn का value 0 हो जाएगा चुकि event function है it is a event function then a not equals to 1 upon pi minus pi to pi f of x dx जब इसको solve किया जाया तो यहां से 2 और यह जो है 0 to pi f of x is x square dx and 2 by pi और x square का integration x q by 3 और इसका जो limit है limit put करने के after that is 2 by pi और pi q by 3 pi को pi से cancel करने के after that is 2 by square by 3 obtain हो जाता है तो a nut का value 2 pi square by 3 अब a n के value के लिए now a n equals to 1 upon pi integration minus pi to pi f of x cos nx dx जब जब इसको integral definite integration के rule के according 0 to pi f of x is x square and cos nx dx जब इसे solve किया जाए by integration by part के basis पर तो x square और cos nx का sin nx by n minus first function का differentiation और second का integration तो nx by n square फिर इसमें देखिए प्लेस होता है इसमें और यह minus minus sin nx और यह 2x का differentiation 2 और n cube अब limit 0 to pi जब इसे solve किया जाए तो x square sin nx by n minus minus plus 2x cos nx by n square plus 2 sin nx n होगा यहां nx by n cube अब limit put करने के after अब लोर लिमित पूट करने के बाद 0 into sin 0 by n plus 2 into 0 cos 0 by n square plus 2 into sin n 0 by n cube अब इसमें चुकी cos n pi equal होता है minus 1 raise to power n और sin n pi equal होता है 0 के और इसकी जो value put किया जाए तो an का value 2 by pi और 0 plus 2 pi minus raise to power n by n square plus 2 into 0 और यह सारे जो है 0 हो जाएंगे तो इस तरह से हम an का जो value obtain हुआ है 2 pi into 2 pi minus 1 raise to power minus 1 raise to power n by n square और pi को pi से cancel करने के after an का value 4 minus 1 raise to power n by n square होता है तो यह जो x square यानि यह first वाला जो from 1 जो है from 1 यानि f of x का जो value होगा a nut का value 2 pi square by 3 into 2 plus summation n equals to 1 to infinite a n का value 4 minus 1 raise to power n by n square cos n x अब n का value put करते जाएंगे और इस तरह से pi square by 3 plus summation n equals to 1 to infinite और 4 by n square cos n x इस तरह से हम यह जो value है event function के इस तरह से solution होता है तो आज के इस video को यही पर after that कि यह higher mathematics जदी आपको beneficial है तो like करें और subscribe करें at last करें तो